हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो बच्चे क्लास 11th में, 10th का चूंकि रिजल्ट निकल चुका है, तो जो बच्चे क्लास 11th में कॉमर्स लेना चाहते हैं तो कॉमर्स में कौन सा सब्जेक्ट उनको लेना चाहिए जो उनके लिए अच्छा होगा। तो आज हम लोग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देखेंगे, साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से राइटर का बुक खरीदेंगे तो मेरे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। यानी बुक भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि कौन से राइटर का बुक खरीदे, गलत बुक खरीदने से भी उसको दिक्कत होगा। और आपको एग्जाम का पैटर्न भी समझाया जाएगा कि परीक्षा किस तरह से देनी है। और फिर हम लोग दो तीन क्लास लेंगे पूरे सिलेबस को समझने के लिए, एक एक सब्जेक्ट का सिलेबस समझेंगे, सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे, ताकि आपका कॉन्सेप्ट पहले से क्लियर हो जाए कि किस सब्जेक्ट में हमको क्या पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। तो कॉमर्स अगर कोई बच्चा लिया है, कॉमर्स एक अलग दुनिया है जो कि पहले उसको कभी मिला नहीं है। जो भी बच्चा टेंथ पास किया है, कॉमर्स कभी पढ़ा नहीं है, वो science का सारा सब्जेक्ट पढ़ा है, आर्ट्स पढ़ा है, लेकिन कॉमर्स उसके सिलेबस में नहीं रहा है। तो कॉमर्स में दो स्कोप है, दो ऑप्शन है आपके पास, दो कॉम्बिनेशन है। तो कॉम्बिनेशन से बेटर है हम आपको सारा सब्जेक्ट का नाम लिख देते हैं, आप खुद तय कर लेना। पहला जो कंपलसरी पेपर होता है, कंपलसरी का मतलब है कि अगर आप कॉमर्स लेना चाहते हैं तो आपको लेना ही पड़ेगा, अनिवार्य विषय है ये। कॉमर्स को ही हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? वाणिज्य। कॉमर्स को हिंदी में बोलते हैं वाणिज्य। और हम लोग पढ़ रहे हैं अनिवार्य विषय कौन कौन है जो कॉमर्स में आपको लेना ही पड़ेगा। तो पहला अनिवार्य विषय का नाम है अकाउंटेंसी। पहला सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी, जिसको हम लोग बोलते हैं लेखा शास्त्र। हिंदी में क्या बोलते हैं? लेखा शास्त्र। दूसरा है कंपलसरी सब्जेक्ट है बिजनेस स्टडीज। बिजनेस स्टडीज जिसको बोलते हैं व्यावसायिक अध्ययन। इसको शॉर्ट में ना हम लोग बीएसटी बोलते हैं और इसको शॉर्ट में हम लोग एसीटी बोलते हैं। एसीटी का मतलब होता है अकाउंट्स। ये कंपलसरी सब्जेक्ट है जो कि हर कॉमर्स के स्टूडेंट को लेना ही पड़ेगा। ये लेना नहीं पड़ेगा, पहले से प्रिंट रहेगा, जो आप एडमिशन फॉर्म भरोगे वहां पहले से छपा रहता है, तो ये आपका भरा हुआ रहेगा पहले से। आपके पास ये हो गया पहला, तो इसका मतलब है कितने कंपलसरी पेपर हो गए? दो। दो कंपलसरी पेपर है आपको लेना। दूसरा लैंग्वेज पेपर एक चुनना पड़ता है, लैंग्वेज कोर जिसको बोलते हैं, कोर लैंग्वेज मतलब मुख्य लैंग्वेज, भाषा कौन सा पढ़ेंगे आप, भाषा कौन सा पढ़ेंगे। तो भाषा दो आपके पास रहेगा, आप लोगों के पास दो ही चॉइस है, या तो आप इंग्लिश कोर पढ़ेंगे, मतलब मेन लैंग्वेज आपका इंग्लिश होगा, या तो आपका हिंदी होगा। आपको दोनों में से कोई एक ही चुनना है, याद रखिएगा। यहां लिख देते हैं सेलेक्ट एनी वन, मतलब दोनों में से कोई एक चुनना है आपको, दोनों में से कोई एक ही रखना है, दोनों में से कोई एक लेना है आपको, ठीक है, याद रखिएगा। तो या तो आप इंग्लिश में अगर अच्छे हैं, आपको लगता है मेरा इंग्लिश ठीक ठाक है तो आप इंग्लिश कोर को चुन लो, और अगर लगता है कि मेरा हिंदी अच्छा है, इंग्लिश थोड़ा सा वीक है तो हिंदी कोर को चुन लो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किसको चुनोगे। बहुत बच्चों में क्या कंफ्यूजन आता है कि सर अगर इंग्लिश कोर चुनेंगे तो सब इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, इसका परीक्षा भी इंग्लिश में लिखना है, इसका ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अगर आप इंग्लिश कोर चुनेंगे तो केवल ये इंग्लिश में लिखना होगा, बाकी सब हिंदी में लिखिए ना, क्या दिक्कत है। आप कॉमर्स की, कॉमर्स के जो का जो एग्जाम होगा वो हिंदी में लिख सकते हैं, आप थ्योरी को हिंदी में लिख सकते हैं, science में ऐसा नहीं है। लेकिन कॉमर्स में ऐसा है कि आप हिंदी में, जैसे अकाउंट्स है हिंदी में पढ़ सकते हैं। हम लोग हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़ाते हैं, देखो दोनों लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग जो पढ़ाते हैं वो बाइलिंगुअल पढ़ाते हैं, दोनों लैंग्वेज है, हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ाएंगे, ताकि जो बच्चा इंग्लिश पढ़ेगा वो इंग्लिश में लिखेगा, जो हिंदी पढ़ेगा हिंदी में लिखेगा। इस चीज़ को समझना जरूरी है। तो याद रखना है, सबसे पहले अकाउंटेंसी सब्जेक्ट, दूसरा बिजनेस स्टडीज, दोनों चुनना जरूरी है। इसमें से दोनों में से कोई एक चुनना है, या तो आप हिंदी चुनो या तो आप इंग्लिश चुनो, जो आपको लेना है। इसको बोलते हैं लैंग्वेज, आपको चुनने को देगा। और तीसरा पेपर होगा ऑप्शनल पेपर। तीसरा पेपर है ऑप्शनल पेपर। ऑप्शनल का मतलब तो ऐच्छिक, आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है कि आपको क्या चुनना है। तो ऐच्छिक सब्जेक्ट आपको बहुत सारा ऑप्शन देगा, उसमें से दो चुनना है, बहुत सारा ऑप्शन देगा। तो पहला ऑप्शनल में आता है इकोनॉमिक्स, आप इकोनॉमिक्स रख सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट है तो। दूसरा आता है सी ए ई, सी ए ई का फुल फॉर्म होता है कॉमर्शियल अर्थमेटिक। क्या होता है? कॉमर्शियल अर्थमेटिक, इसको मैथ बोलते हैं, इसी को बी एम टी बोलते हैं, बी एम टी। ट्वेल्थ में इसी का नाम क्या हो जाता है? बी एम टी हो जाता है। क्या हो जाता है? तो सी ए ई मतलब मैथ्स, बी एम टी का मतलब बिजनेस मैथमेटिक्स। ट्वेल्थ में इसका नाम बी एम टी हो जाता है, इलेवंथ में इसको सी ए ई बोलते हैं। कभी भी गलती से मैथ मत भर दीजिएगा। अगर आप अपने एडमिशन फॉर्म में मैथ भर दिए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रजिस्ट्रेशन में जो बच्चा मैथ भर दिया मतलब science वाला मैथ हो जाएगा। मैथ science वाला मैथ्स को कहते हैं, इसको बोलते हैं सी ए ई, कॉमर्शियल अर्थमेटिक। क्या बोलते हैं? कॉमर्शियल अर्थमेटिक। तो सी ए ई भरना है या तो बी एम टी भर देना है, दोनों में कोई भी भर दीजिएगा चलेगा। लेकिन कोई बच्चा क्या करता है, उसको समझ नहीं आता, सोचता मैथ है ना है, लिख देता है मैथ्स। और एग्जाम के दस दिन पहले जब एडमिट कार्ड आता है तब तक उसको नहीं समझ में आता, तब तक वो समझ रहा है कि मैथ ही है ये। अब पहुंचता है सीए वाला एग्जाम के दिन में तो बोलता है तुम्हारा आज एग्जाम ही नहीं है। तो किसी का एग्जाम छूट जाता है, किसी का मान लो मैथ बाद में होना है तो उसको बोलता है तुम्हारा इस दिन एग्जाम है। अब उस दिन जाएगा तो उसको कुछ क्वेश्चन ही नहीं बुझाएगा। अब अचानक एग्जामिनेशन में फेल हो जाता है सीधा बच्चा। तो अब उसकी गलती क्या थी कि गलती यही थी कि वो समझ नहीं पाया कि सी ए ई और मैथ अलग अलग बात है।
science वाले जो होते हैं वो मैथ्स लिखते हैं, आपको मैथ्स लिखना ही नहीं है, आपका मैथ्स के जगह पे क्या सब्जेक्ट लिखना है, सीएई या बीएमटी। कोई दिक्कत है? एडमिशन फॉर्म भरते समय, एडमिशन कराते समय इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, अगर नहीं है तो फिर आप एडमिशन में फंसोगे। बहुत बच्चा को तो एडमिशन में कुछ नहीं समझ में आता है, क्योंकि वो बच्चा कॉमर्स में नया नवेला है। अब एडमिशन कौन करा देता है, पता चला भैया करा दिए, भैया क्या पढ़े थे, science पढ़े थे। अब science पढ़े हो भैया, आपका कॉमर्स का सब्जेक्ट गलती चुन लेंगे तो आपका सत्यानाश हो जाएगा। इसलिए भैया आप अपना लाइफ सत्यानाश मत करो, आप सही सब्जेक्ट चुनो, उसके लिए आपको जानकारी होनी चाहिए सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन कैसे सेट करेंगे, किस तरह से हम सब्जेक्ट का चॉइस करें कि सब्जेक्ट मेरे लिए बेटर हो और अच्छा सब्जेक्ट हम चुन सके। ज्यादातर क्या होता है कि कुछ बच्चा को नहीं समझ में आ रहा है, कॉलेज में कोई कलर कुलर कुछ भी भर दिया, आए बाएं भर दिया, बच्चा उसी को पढ़ रहा है, जिससे उसका कोई करियर नहीं बनेगा कॉमर्स में। कॉमर्स में करियर बनने का सब्जेक्ट क्या होगा अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। दो तीन लगातार लेक्चर लेकर जाएंगे जिसमें आपको हर चीज बताएंगे और साथ ही आपको ये बताएंगे कि ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लास आप कैसे कर सकते हैं हमारे पास, ऑफलाइन के लिए कहाँ आना होगा और ऑनलाइन क्लास के लिए क्या करना होगा। तो इसको लगातार देखते रहिए, देखिए बहुत कुछ फायदा मिलने वाला। और क्या होगा इसमें, एक सब्जेक्ट है ईटीपी। ईटीपी का फुल फॉर्म होता है इंटरप्रेन्योरशिप। ईटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरप्रेन्योरशिप। ये तीन सब्जेक्ट है आपके पास और तीनों में से, तीनों में से कोई दो चुनना है। Select any two, any two, कोई दो आपको चुनना है। अगर कोई बच्चा को मैथ पढ़ने में, देखो ये दोनों, ये तो चुनना ही चुनना है सबको, इकोनॉमिक्स तो सब रखोगे। अब हम यहाँ रेड पेन से टिक कर रहे हैं कि कौन कौन सा आपका अच्छा होगा। तो पहला अकाउंट्स तो आपको रखना ही रखना है, बीएसटी आपको रखना ही रखना है, समझ गए। अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो आप इंग्लिश रखो, ज्यादा बेटर है। क्या रखोगे? इंग्लिश मेरे हिसाब से आपके लिए ज्यादा अच्छा है। अगर आपको एकदम इंग्लिश नहीं समझ में आता तो हिंदी रखना, नहीं तो जीवन में आगे हमेशा इंग्लिश काम देता है। तो आपको कौन सा सब्जेक्ट चॉइस करना? इंग्लिश। हिंदी हम आपको सजेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि आगे काम नहीं देगा बाबू, आगे तुमको जब भी काम देगा तो इंग्लिश काम देगा। तो इंग्लिश चुनोगे मेरे हिसाब से सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन देखो तो यही होना चाहिए, ठीक है। अगर तुमको तुम्हारा इंग्लिश एकदम खराब है, लगता है कि मेरा इंग्लिश नहीं हो पाएगा, तब तुम हिंदी चुन सकते हो, लेकिन अगर इंग्लिश ठीक है तो इंग्लिश चुनो। उसके बाद ऑप्शनल पेपर में मेरा सजेशन ये होगा कि इकोनॉमिक्स आप चुनो, और अगर मैथ ठीक है, मैथ्स तुम्हारा ठीक है तो तुम सीए चुनो, और मैथ अगर कमजोर है तो ईटीपी चुनो। दोनों में से कोई एक चुन लो, क्योंकि दो ही ना चुनना है हमको, तो दो में से एक तो चुन लिया, अभी दोनों में से कोई एक आप चुन लो। या तो मैथ्स ठीक है तो सीए ही चुनो, और मैथ्स अगर कमजोर है तो क्या चुनो, ईटीपी चुनो। यही पांच सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन होगा। कोई दिक्कत है? इस चीज को ध्यान रखना है।
तो अब हम लोग थोड़ा सा ये तो हो गया पांच सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन। अब इसको हम लोग सही से लिखते हैं कि एक बच्चे का सही सब्जेक्ट क्या होना चाहिए। तो हम सब बता दिए कि दोनों में से कोई एक चुनना है, तीनों में से। तो हम आपको एक सही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बताते हैं जिसमें से आपको इतना कंफ्यूजन नहीं होगा कि कैसे आपको चुनना है। तो हम लोग देखते हैं कि जो बच्चा आगे बढ़ के, आगे चल के बीसीए करना चाहता है, सीए करना चाहता है, वो कौन सा सब्जेक्ट लेगा। उसके मन में तो कंफ्यूजन है कि सर हम आगे बढ़ के सीए करना चाहते हैं, हमको कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। अगर हम बीसीए करना चाहते हैं तो हम कौन सा सब्जेक्ट लेंगे। अगर किसी को लगता है नहीं सर हम बिजनेस खोलेंगे, अपना अपना हम बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो उसको कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, पता तो पहले चलना चाहिए ना कि कौन सा सब्जेक्ट लेंगे। तो हम आपको सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बताते हैं। ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बहुत काम करेगा। देखिएगा, अगर कोई अपना आगे फ्यूचर में सीए के बारे में सपना देख रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट सीए या CMA cost and management accounting के बारे में देख रहा है, जहां कॉमर्स का करियर है, वो चाहता है कि हम सीए करें, सीएमए करें, बीसीए करें, BBA करें, इस जगह पे वो जाना चाह रहा है, कोई दिक्कत है? हालांकि BBA इसको हटा दो, यहां तक लेके चलते हैं। अगर ये इस फील्ड में वो जाना चाह रहा है, करियर बनाना चाह रहा है, या कंपटीशन में चले जाए, ठीक है, जितने कंपटीशन है वो एग्जाम फॉर्म भरे, बैंकिंग हो, एसएससी हो, सबका फॉर्म भरना चाहता है, तो उसके लिए पहला सब्जेक्ट अकाउंटेंसी रखना ही रखना है उसको, ये कंपलसरी पेपर है ना। दूसरा कौन सा है? बीएसटी, अभी बता चुके हैं इसका फुल फॉर्म, बिजनेस स्टडीज। तीसरा उसको क्या रखना चाहिए? इकोनॉमिक्स। चौथा उसको रखना चाहिए सीएई, मैथ्स, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बीएमटी। और पांचवा रखना चाहिए उसको इंग्लिश। ये सब्जेक्ट वो चुनेगा तो आगे उसको फायदा होगा, इंग्लिश कोर। यही पांच सब्जेक्ट उसको रखना चाहिए। कुछ बच्चे एक्स्ट्रा पेपर रखते हैं। एक्स्ट्रा पेपर क्या करता है कि अगर बाई चांस किसी सब्जेक्ट में लटके तो वो सब्जेक्ट आपको सपोर्ट करके बचा लेगा, तो आपको एक्स्ट्रा पेपर एक ले लेना चाहिए। तो एक एक्स्ट्रा पेपर ले लो। तो अगर एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लेना चाहते हो तो आप ईटीपी ले लो, ज़्यादा बेटर है। ईटीपी छूट रहा था ना, तो आप सब पढ़ लिए, कोई दिक्कत किसी को? अगर कोई बच्चा चाहता है सर हम बिजनेसमैन बनेंगे, सर हमको बिजनेस में इंटरेस्ट है, सर हम एकदम बिजनेस में नया कुछ करना चाहते हैं, BBA करना चाहते हैं, MBA करना चाहते हैं, बिजनेस में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो भैया बिजनेस में एक्सपर्ट बनना चाहते हो, BBA करना चाहते हो, MBA करना चाहते हो, अगर मास्टर बनना चाहते हो बिजनेस का, तो आपका सब्जेक्ट का combination accountancy, business studies, economics, entrepreneurship, ETP रखो, और एक इंग्लिश कोर।
हिंदी अगर नहीं समझ में आता तो और इसका एक्स्ट्रा पेपर में क्या रहेगा, अगर एक्स्ट्रा पढ़ना ही चाहते रखना चाहते हो तो सी ए ई रख दो। क्या एक्स्ट्रा पेपर में रख दो, सी ए ई एक्स्ट्रा पेपर में ये रख दो। इससे फायदा क्या होगा कि आपका एक्स्ट्रा पेपर का भी तैयारी हो जाएगा, होगा कि नहीं? अरे हर सब्जेक्ट आप पढ़ भी लीजिएगा। ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होता है अगर आप अलग अलग फील्ड में जाना चाहते हो तो। अगर आपको मैथ्स में इंटरेस्ट है तो ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपके लिए ज़्यादा बेटर है, मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं है तो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए ज़्यादा बेटर है। सब्जेक्ट चॉइसिंग कैसे करेंगे कॉमर्स के फील्ड में अगर हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो।
टीचर बनने के लिए
हाँ, अगर कोई बच्चा पूछ रहा है टीचर बनने के लिए, तो टीचर बनने के लिए दोनों में से कोई भी लोगे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, दोनों में से कोई भी आपको चलेगा। बैंकिंग वगैरह सब इसमें जितना कॉम्पिटिशन है इसमें चलेगा। अगर कोई बच्चा ये भी ले लेता है तो ऐसा थोड़ी उसको बैंकिंग में दिक्कत होगा। सीए अगर ये मान लीजिए कि ईटीपी हम रख लेते हैं और हम बैंकिंग में जाना चाहते हैं तो उसको दिक्कत नहीं है, लेकिन चूंकि मैथ वो नहीं पढ़ेगा और बैंकिंग में मैथ्स पूछता है, तो जब मैथ्स आप नहीं पढ़ेंगे दो साल, दो साल इलेवन ट्वेल्व नहीं पढ़ेंगे और फिर बाद में मैथ पढ़ने जाइएगा तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होता है दो साल छूटने के बाद। इसलिए हम आपको बोलते हैं कि अगर बैंकिंग सेक्टर में या वैसे सेक्टर में जाना जहां मैथमेटिक्स का जरूरत है तो आप मैथ्स के टच में रहो ना। अगर मैथ्स के टच में नहीं रहोगे, दो साल मैथ्स से दूर हो जाओगे तो आपको फिर मैथ्स पढ़ने में मजा भी तो नहीं आएगा। इसलिए मैथ्स के टच में रहना जरूरी है, इसलिए हम आपको ये ऑप्शन दे रहे हैं। क्लियर? अगर कोई बच्चा ये सब्जेक्ट लेता है तो वो बैंकिंग में भी जा सकता है, सीए में भी जा सकता है, सीए में भी जा सकता है, केवल बीसीए नहीं कर सकता क्योंकि बीसीए के लिए मैथ्स कंपलसरी है। बीसीए के लिए मैथ्स क्या है, कंपलसरी है, लेकिन बाकी जगह पे वो जा सकता है, कहीं भी उसका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में दिक्कत नहीं होगा। लेकिन चूंकि जिस सब्जेक्ट में मैथमेटिक्स का सबसे ज्यादा जरूरत पड़ता है वहां तो आप मैथ्स लेके जाओगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ना, क्योंकि माइंड पहले से शार्प रहेगा आपका कि हमको मैथमेटिक्स पढ़ना है। और जहां पे मैथमेटिक्स का कम यूज होता है वहां पे विदाउट मैथमेटिक्स भी आगे आगे बढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आपको। तो ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो आपको लेना चाहिए, यानी ये सब्जेक्ट ज्यादा बेटर होता है आपके लिए। अब हम लोग एक एक करके सारे सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे। इसके आ, कौन कौन से राइटर का बुक लेना है इसके बारे में हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, जब हम लोग पूरे अपने सिलेबस को देखेंगे तब, क्योंकि अभी आप बुक खरीदने वाले हो नहीं तो अभी हम लोग इसको डिस्कस नहीं करने वाले, वो दूसरे या तीसरे लेक्चर में आपको मिलेगा। ये हो गया सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, कहीं दिक्कत नहीं होना चाहिए किसी को सब्जेक्ट को लेके। देख लीजिए, फिर से हम पीछे से लेके आते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा दो एक मिनट के लिए साइड हो जाते हैं। आप देख लो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अपने कॉपी में भी लिख सकते हो, ताकि जब आप एडमिशन कराने जाओ तो इसको आप लेके जाना और इसी के अकॉर्डिंग अपने एडमिशन फॉर्म में भरोगे सारा जानकारी तो आपको फायदा होगा। चलिए उम्मीद करते हैं कि हो गया होगा लिखा हुआ। स्टॉप करके वीडियो को लिख लीजिएगा, इसको भी थोड़ा सा छोड़ देते हैं और फिर हम आपको बताते हैं कि कंपलसरी जो सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी उसको कैसे पढ़ेंगे और उसमें क्या-क्या हम लोगों को पढ़ना है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग सबसे पहले हाँ बेस्ट बुक की बात कर ले, उससे पहले हम लोग कोर्सेज की बात कर ले। हमारे यहाँ क्लासेस कैसे कैसे होंगे? क्लास हमारे यहाँ Commerce World Hazaribagh में दो मोड में होता है। एक होता है ऑफलाइन मोड और एक होता है ऑनलाइन मोड। ऑफलाइन मोड और ऑनलाइन मोड, दो तरीके से क्लास आपको मिलेगा। ऑनलाइन का मतलब प्योर ऑनलाइन, घर बैठे आराम से पढ़िए। और ऑफलाइन जो मोड होता है उसमें ऑनलाइन फ्री होता है। ऑफलाइन वाले में प्लस फ्री में हम लोग दे देते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन क्या होता है? फ्री होता है। जो ऑफलाइन वाले बच्चे होते हैं उनको भी हम ऑनलाइन फ्री में दे देते हैं, यानी ऑफलाइन वाले बच्चे को ऑनलाइन फ्री में मिल जाएगा। और जो ऑनलाइन होगा, तो बताइए, जो Jharkhand के रांची से पढ़ रहा है मेरे पास, वो तो ऑफलाइन पढ़ने आएगा नहीं। वैसे ऑनलाइन वाले को हम ऑफलाइन फ्री नहीं कर पाते। तो अब यहाँ क्या मिलेगा ये चीज़ समझिए। तो ऑफलाइन का जो फी है, ऑफलाइन का जो फी है वो पांचों सब्जेक्ट का, सारे सब्जेक्ट का फी अलग अलग ना लेके सारे सब्जेक्ट का फी है ऑफलाइन का नाइन थाउजेंड, पांचों सब्जेक्ट का फी। कोई दिक्कत है? और ऑनलाइन का अगर आप करते हैं तो पांच हजार एक सौ पच्चीस लगेगा पांचों सब्जेक्ट का फी। पांचों सब्जेक्ट का फी जो लगेगा वो कितना लगेगा? पांच हजार एक सौ पच्चीस केवल ऑनलाइन में। यानी आपको एप्लीकेशन के जरिए पढ़ाया जाएगा ऑनलाइन में, और ऑफलाइन में आपको ऑफलाइन यहाँ आके पढ़ना भी है और साथ ही साथ एप्लीकेशन पे भी देंगे। ध्यान ये रखेंगे इसमें, इसमें एक सौ पचास रुपये और आपको एक्स्ट्रा लगेगा। जब आप एप्लीकेशन में जुड़ेंगे ना तो एक सौ पचास रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। जो टैक्सेस होता है, जैसे इसमें एक सौ पच्चीस पड़ रहा है ना, तो एक सौ पच्चीस पाँच हजार का पड़ रहा है, नौ हजार का एक सौ पचास रुपये के आसपास में टैक्स आ जाएगा। तो जो टैक्स बनता है वो टैक्स आपको पे करना पड़ेगा। बस मेरा कोर्स का फी नहीं रहेगा, हम फ्री में ऑनलाइन दे रहे हैं, हम एक रुपया भी आपसे नहीं लेंगे, लेकिन जो टैक्स बनेगा वो तो आपको देना पड़ेगा ना, तो टैक्सेस आपको पे करना पड़ेगा। नहीं इतने में आपको ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों आपको मिल जाएगा। यानी जो बच्चे ऑफलाइन पढ़ रहे हैं नौ हजार में, उनको पांच हजार का कोर्स फ्री में मिल जा रहा है। पांच हजार का ऑनलाइन कोर्स क्या हो रहा है? फ्री में मिल जा रहा है। सिर्फ उनको क्या पे करना पड़ रहा है? टैक्स जो बनता है सरकार का वो पे करना पड़ेगा। अब सवाल ये आता है कि इसको हम लोग पढ़ेंगे कैसे, क्या क्या सुविधाएं मिलेगी। तो ऑनलाइन के लिए हमारे पास अपना एप्लीकेशन है, हमारा ऐप है जिसका नाम है Commerce World Hazaribagh. एप्लीकेशन है हमारा, प्ले स्टोर में जाना है, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना। एप्लीकेशन का नाम है Commerce World Hazaribagh. Commerce World Hazaribagh.
याद रखिएगा एप्लीकेशन यूट्यूब ही है, यूट्यूब चैनल जिसमें ये वीडियो आप देख रहे हो, यूट्यूब चैनल भी Commerce World Hazaribagh से, टेलीग्राम भी है Commerce World Hazaribagh से, टेलीग्राम भी है और व्हाट्सएप चैनल भी है, यानी इतने जगह पे आपको जुड़ना है। व्हाट्सएप चैनल भी है Commerce World Hazaribagh के नाम से, ठीक है, ध्यान दीजिए। व्हाट्सएप में चैनल बनता है, ये सारा कॉमर्स वर्ल्ड, हर जगह पे Commerce World Hazaribagh के नाम से। तो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, प्ले स्टोर से जाना है, Commerce World Hazaribagh का ऐप इंस्टॉल कर लेना है। वहां जब इंस्टॉल करेंगे तो लॉगिन के दो ऑप्शन होते हैं। लॉगिन के कितने ऑप्शन है? दो ऑप्शन। दो तरीके से आप लॉगिन करेंगे, जैसा कि हम पिछले वीडियो में बता भी चुके हैं, अनाउंसमेंट जो किए थे, बिग अनाउंसमेंट, इससे पहले एक वीडियो डाला हुआ इसी चैनल के ऊपर, बिग अनाउंसमेंट करके, उसको देख लीजिएगा। तो लॉगिन करने के दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन होता है व्हाट्सएप के जरिए और एक ऑप्शन होता है अनदर मेथड। तो अनदर मेथड में आपको जाना है, कहाँ जाना है? अनदर मेथड में आपको जाना है। इसमें अनदर मेथड में जब नीचे दिखेगा, वो ऊपर में रहता है व्हाट्सअप, नीचे अनदर, तो अनदर में क्लिक करेंगे तो अपना नंबर डालिएगा, यहाँ नंबर डालने का ऑप्शन आएगा। नंबर डालिएगा तो ओटीपी लेगा, ओटीपी ऑटोमेटिक ले लेगा। उसके बाद आपको नाम डालने का ऑप्शन देगा, वहाँ लिखा रहेगा हर्ष श्रीवास्तव, वहाँ नाम डाल दीजिएगा। नाम डालने के बाद गेट स्टार्टेड कर दीजिएगा, एप्लीकेशन लॉगिन हो जाएगा। और फिर आपको मेरे पास मेरे नंबर पर फ़ोन कर लेना है। मेरा नंबर है nine double seven one five eight zero six three two, ये मेरा पर्सनल नंबर है और इस पर आप कभी भी फ़ोन कर सकते हैं। अगर फ़ोन नहीं भी रिसीव होगा तो ज़रूर वापस फ़ोन जाएगा और आपकी जानकारी जो होगी उसको दी जाएगी। तो इस पर फ़ोन करके मेरे से कांटेक्ट कर लेना है। ये जो पेमेंट है ना ऑनलाइन वाले के लिए, ये मेरे नंबर पर भेजना है, हम उनको ऐड करेंगे, है ना। वहाँ से डायरेक्ट खरीदने में बच्चा गलत कोर्स खरीद लेता है, जिसके कारण बच्चे को बहुत परेशानी होती है। अभी देखिए आज ही के केस में एक स्टूडेंट चार दिन से वो अभी तक लॉगिन नहीं हो पाया, गलत कोर्सेज में घुस गया, अब उसको दूसरे कोर्सेज से निकाल निकाल के लाना पड़ रहा है सही जगह पे, तो प्रॉब्लम आ रहा है। इसलिए डायरेक्ट सारे बच्चे जो भी खरीदेंगे ऑनलाइन कोर्स, मेरे नंबर पर, इस नंबर पर हमको फ़ोन कर लेंगे। आप फ़ोन करने के बाद पेमेंट भेज देंगे, हम उनको जोड़ देंगे, सारे जगह पे जोड़ देंगे, उनको एप्लीकेशन में जोड़ देंगे, यूट्यूब में जोड़ देंगे, टेलीग्राम, व्हाट्सअप, सब जगह पे उनको एक, एक टू जेड जोड़ देंगे। तो एक साथ बच्चा जुड़ जाता है तो उसके हमको फिर दिक्कत नहीं होता है। हम एक जगह मैसेज भेजते हैं, उसके बाद मैसेज चला जाता है और सारी जगह पे आपको जोड़ना है। हमने कॉमर्स के लिए स्पेशल एक चैनल बना रखा है यूट्यूब के लिए, सी डब्ल्यू एच कॉमर्स, इसको भी सब्सक्राइब कर लेना है। ये तो मेन चैनल है जहाँ पे नोटिफिकेशन जाता है, ये Commerce World Hazaribagh, लेकिन यूट्यूब चैनल कॉमर्स की पढ़ाई के लिए है सी डब्ल्यू एच कॉमर्स, इसको भी सब्सक्राइब करके रखना है। ये दोनों चैनल में आपको पढ़ाई मिलेगी, यहाँ पे सारा नोटिफिकेशन जाएगा और यहाँ पे पढ़ाई का सारा वीडियो जाएगा। सी डब्ल्यू एच कॉमर्स, इस चैनल को भी हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं और इस चैनल में सारा वीडियो आपको मिलेगा। जो डेमो वीडियो होता है ज्यादातर इसी चैनल में आपको मिलेगा, सी डब्ल्यू एच कॉमर्स, क्योंकि मेन चैनल है ना, इसमें आर्ट्स science कॉमर्स सबका जाता है, तो उससे बेटर है कि सेपरेट एक चैनल है सी डब्ल्यू एच कॉमर्स, यहाँ पे कॉमर्स का पूरा वीडियो आपको देखने को मिलेगा डेमो के रूप में। तो ये है हमारा अच्छा, ऑनलाइन का समझ गए, ऑफलाइन का क्या है? ऑफलाइन में हमारे पास क्लासेस होंगे, रूटीन वाइज दो घंटा पर डे क्लास चलेगा और दो तीन घंटा चलेगा, दो घंटा चलेगा या तीन घंटा, दोनों में से आ, किसी दिन तीन घंटा होगा, किसी दिन दो घंटे का क्लास चलेगा। और साथ ही साथ आपको ऑनलाइन फ्री मिल जाएगा। ऑनलाइन का फायदा ये है कि अगर कोई ऑफलाइन का बच्चा दस दिन घर एब्सेंट कर जाता है और घर चला जाता है तो घर बैठे भी वो हमारे यहाँ का क्लास कर सकता है, नहीं उसका क्लास कभी नहीं छूटेगा, चाहे वो कहीं भी रहे, उसका क्लास कभी नहीं छूटने वाला। यानी स्टूडेंट कहीं भी रहे कभी भी वो पढ़ सकता है। अच्छा, एक और फायदा है कि आप रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिलेंगे यहाँ पे। रिकॉर्डेड वीडियो का मतलब मान लेते हैं कि कोई बच्चा कोई क्लास किया और उसको छूट गया, कोई क्लास किया उसको नहीं समझ में आ रहा है, पढ़ के गया घर नहीं समझ में आ रहा है, बना रहा क्वेश्चन फंस जा रहा है, क्या करे? तो हम लोग के समय में क्या होता था, जब हम लोग पढ़ते थे तो दिमाग लगा रहे हैं, फाड़ रहे हैं, पेज बन रहा है नहीं बन रहा है, बहुत परेशान होते हैं। आज बच्चे के पास वो वीडियो रिकॉर्डेड है, सालों भर देख सकता है, उसके मोबाइल में ही वीडियो डाला हुआ है, अगर फंसा जाके तुरंत वीडियो देख लिया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, आगे बढ़ गया। ये सारी सुविधाएं आपको कहाँ पे मिलेगी? ऑफलाइन के साथ फ्री वाले ऑनलाइन में। कि आप अभी जो जैसे ये क्लास जो हो रहा है, ये क्लास रिकॉर्डेड फॉर्म में रहेगा, आप सालों भर देख सकते हैं इस क्लास को, हमने क्या बोला है वो सालों भर आप सुन सकते हैं। तो ये सारे रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिलेगा। क्या क्या फैसिलिटी ऑनलाइन और ऑफलाइन में मिलेगी अब मैं आपको वो बता देता हूँ। ये तो ऑनलाइन ऑफलाइन का फीस स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, अब आपको बताता हूँ कि क्या क्या इसमें फैसिलिटी मिलेगी। तो अगर आप ऑनलाइन पढ़ते हैं और ऑफलाइन पढ़ते हैं, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, सबको ये सारी सुविधाएं मिलेगी। पहला, लाइव क्लास मिलेगा। दूसरा, लाइव क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा। तीसरा, पीडीएफ नोट्स मिलेगा। चौथा, एमसीक्यू नोट्स मिलेगा। पांचवा, टेस्ट मिलेगा, online test. Online test free रहता है, ऑफलाइन का चार्ज लगता है, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, पिछले साल कैसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा था, लगभग पाँच आठ सौ क्वेश्चन के आसपास में हम लोग देते हैं। आठ सौ क्वेश्चन हम लोग पिछले साल जो भी पूछा है Jharkhand बोर्ड में, उसका क्वेश्चन पूरा आपको देंगे आंसर के साथ। मॉडल क्वेश्चन हम लोग बनाते हैं, मॉडल क्वेश्चन बनाते हैं, मॉडल क्वेश्चन मिलेगा, बुक पीडीएफ सॉल्यूशन मिलेगा, पूरा किताब ही उसमें मिलेगा, पूरा किताब का सॉल्यूशन आपको मिलेगा, क्वेश्चन बैंक मिलेगा जो हम लोग बनाए हुए। इतनी सारी सुविधाएं हम लोग दे रहे हैं ऑफलाइन और ऑनलाइन सारे बैच को। जो बच्चा ऑनलाइन खरीदेगा उसको भी ये सारा सुविधा मिलेगा, जो ऑफलाइन खरीदेगा उसको भी ये सारा सुविधा मिलेगा। साथ ही साथ ही एनसीईआरटी बुक देंगे, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी बुक आपको मिल जाएगा पीडीएफ, ये भी आपको मिल जाएगा एनसीईआरटी बुक का पीडीएफ। ये सारा सुविधा आपको आसानी से मिलेगा ऑनलाइन क्लासेस में, और सिर्फ फी है 5125 और ऑफलाइन के लिए है 9150। तो 9150 में आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिल जाएगा, और अगर 5125 आप पे करते हैं तो केवल ऑनलाइन मिलेगा। ये हमारे यहाँ सुविधाएं हैं। अगले क्लास में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से राइटर का हम बुक खरीदे तो ज़्यादा अच्छा मेरे लिए होगा, क्योंकि एक वीडियो, एक ही वीडियो में सारा डालना पॉसिबल नहीं, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो अगले वीडियो का वेट करेंगे, अगले वीडियो में हम लोग डालेंगे कि कौन-कौन से राइटर का बुक खरीदना चाहिए, हमारे लिए कौन से राइटर का बुक ज़्यादा अच्छा होगा। जा-, Jharkhand बोर्ड और स्टेट बोर्ड अलग-अलग है। अगर हम स्टेट बोर्ड की बात करें तो चाहे स्टेट बोर्ड में, स्टेट बोर्ड में हमारे यहाँ जैक बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, एमपी बोर्ड है, ये सारे बच्चे पढ़ते हैं, और छत्तीसगढ़ बोर्ड है। तो इतने सारे बच्चे हमारे यहाँ ऑनलाइन क्लास में पढ़ते हैं, Jharkhand का, बिहार का, यूपी, एमपी और छत्तीसगढ़। तो हर बोर्ड के अलग-अलग बच्चों के लिए क्या-क्या बुक होना चाहिए, कौन सा बुक बेटर होगा, ये हम लोग एक एक करके वीडियो में बताते चले जाएंगे। तो अगले वीडियो में आपको हम बताएंगे कि कौन से राइटर का बुक आप परचेज करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।